सरोका बिधान सभा चुनावों पर फड़न वीज का बड़ा बयान बोले सियम शिंधे के नेतरुत में चुनावों लड़कर होगी सत्ता में वापसी हिमाचल में कॉंग्रेस के पास मुख्ये मंत्री पत के लिए कई चेहरे चुनाव प्रचार के बीच बोले भूपेज बगेल करनाटा के सियम बोमई बोले कर्ज चुकाने में देरी होने पर किसानों की संपत्ती की जप्ति रोकने के लिए लाएंगे कानू केंद्री जल्शक्ती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत बोले केवल नदी नहीं है गंगा धर्म दर्शन सांस्कृतिक और सभता का प्रवा है सुप्रिम कोर्ट पहुचा सिस्वा बाजार नगरपाली का परसत के चुनाओं का मामला 11 नमंबर को होनी है सुनवाई टेरर फंडिंग मामले में एन आईये ने दाउद इबराहिम छोटा शकील के खिलाफ दाखिल की चार्ज शेट सामने आई कई नाम जनगर्मन और बंदे मातरम को समान दर्जा प्राप्त किंद्री ग्री मंतराले ने डिल्ली हाई कोट में दाखिल किया हलफ नामा बिहार के सीता मड़ी में पटाखो के भी स्पोर्ट से चार बच्चे जुल से तीन की हालत गंभीर स्केम सीच रिफर नितिश कुमार ने कहा इंजिनरिंग की पढ़ाई कर बिली थी नौकरी मगर देश शेवा के लिए जेपी आंदोलन में हुए शामिल केजरिवाल का दावा मुझे भाजपा ने ओफर दिया कहा गुजराच चुनाओ ना लड़ो तुम्हारे मंत्रियों को छोड़ देंगे महराष्ट में कभी भी हो सकते हैं मध्यावधी चुनाओ उद्धफ ठाकरे ने कारकरताओं से कहा तयार रहो एडी ने दस घंटे की पूस्ताज के बाद मनेश्य सोधिया के पीयों को छोड़ा पिसले दरवाजे से निकाला बाहर महाठग्र सुकेश का आरोप केजदिवाल और सतिंद्र जैन दे रहे धमकी सीबियाई जांच की मांग करने से कोई रोक नहीं सकता जहरीली बनी हुई है दिली की हवा हर पांच में से चार परिवार बिमार हो रहे अस्तमा और सांस के मरीज बढ़ें प्रेमिका की हत्या के लिए रात भर जाकता रहा प्रेमी लखनव में सुभा से ही घर पर टीकी थी रोहित की निगाहें मेरट के अलावा हापुर बागपत के पेट्रोल पंपो पर धोखा धड़ी स्टी अफ की जाच में मिलावट के साथ धोखा धड़ी का बड़ा खेल पांच थानों में एफ आई यार संबल में अलप संख्या कल्यार मंत्री मोहिशिन रजा का बयान सपासांसत पर साधो निशाना बोले शफिकुर रह्मान पर्क की विचारधारा तालिवानी आगरा में यमना एक्ष्प्रिस वे पर सरियालदे ट्राला में खुसी बस हादसे में की मौत कई दरजन घायल दिल्ली से ग्वालियर जा रही थी प्रियागरा सांसत को परिवार सही जान से मारने की धंकी मुंबई से फोन कर पचास लाख रुपे की मांगी रंगदारी एफ आई यार दर्ज कौश शांबी में रिटार्इड फोजी को दस वर्ष की कैड़ दस हजार का जुर्माना भी लगाया आठ साल पहले हुए मर्डर में कोट ने सुनाया फैसला जासी में रेड जोन के करीब पहुचा एक्यू आई एर क्वालिटी इंडेक्स 298 चू कर 241 पर पहुचा और जोन में हैं महानगर फटेपूर में पराली जलाने पराट किसानों पर एफाई आर तीस हजार का लगाया जुर्माना डियम बोले किसान जागरूप बने ना जलाने पराली अमरोहा के तिगरी गंगा मेला में जुटे लाख हुसर धालू भक्तों को भा रहा गंगा किनारे बसा तंबो का शेह सेसी टीवी में रखी जा रही नजर प्यागराज में गरजेंगे एक लाख किसान चर जनपदों की किसान राकेश टिकैट की मवजूदगी में जल्वा चौराहे पर करेंगे महा पंचायट कानपुर में रोडवेज बस पर महिला ने किया पत्राओ मेरट से यात्रियों को लेकर जा रही थी जान बचा कर भागे पैसेंजर सीटापुर में राजे मंत्री ने रोकाती क्रमड अभियान बोले खोखे से आया हूँ इसलिए दर्द जानता हूँ सड़क से अवैद कपजा हटाने पहुची थी कानपुर में क्लीन गंगा क्लीन सिटी की ठीम पर हुई मेरथन ग्रीन पार्क से इस कौन तक चार राउंड में दोड़े कानपुर वासी खुन की कमी बता प्रेसूता को अस्पताल से किया बाहर प्रताबगड के मेटकल कॉलिज का मामला प्रचार की फटकार के बाद दोबारा किया भरती हाथ रसमे धूम धाम से मनाया खाटू श्याम की जन्रू सो श्याम प्रेम कमपाउंड में निशा चड़ाने के बाद हुआ भवकार्टरम गाजीपुर में पूरु महिला प्रधान गिरफतार दो साल से गवन के मामले में चल रही थी फरार पुलिस ने खोशित किया था पच्चीस हजार काईना कानपूर में डेंगू के बाद नॉर्मल बुखार भी परशान कर रहार रिपोर्टने गिवट्टिव आने के बाद भी प्लेटलेट्स हो रहे तेजी से डाउन पी एसी कटर मास्टर परवसूली और पिटाई का आरोप आगरा में नौकरी छोड़ने के बाद नाई के खाते में आई तनक्वा सुल्तानपूर में मुक बधिर महिला से रेब घर पर अकेले रहती है पीड़ता गाउं के यूवक पर आरोप एफायार के बाद आरोपी की तलाश शुरू केड़ी की हत्या में छे पर कुर्की की कारवाई शुरू हापुड में तीन महिने पूरो पेशी के दौरान मारी थी गोली फरीदाबास से आया था सुनवाई पर बियेच्चियू हॉस्पिटल में डॉक्टर को थपड मार कर भागे एमर्जेंसी बाट में गाली गलोच नाराज डॉक्टरों ने इलाज रोका इटावा में दो इस्थानों पराग से हजारों का नुक्स्तान नर्म देशवर मंदिर परिशर में शिलेंडर और दासीपूर में तीन छोपड़ी में लगिया अबेटका नगर में ग्रामिरों का प्रदर्सन बोले दबंगो ने रास्ते पर कर रखा है कबजा सिकायत के बाद भी नहीं हो रही कारवाई कौतम बुद नगर में 15 पुलिस कर्मियों की गैर हाजरी दर्ज उपराष्ट पती आगमन की दौरान ड्यूटी पर पहुचे लेट डी सी पी ने दीचे तावरी 187 वाईयू प्रदूसर कारी उद्योगों को नोटी जारी मुजफर नगर में इधन के रूप में कर सकेंगे केबल पायो मास का प्रियोग लकीम पूर्खिरी में दावाले ने गई दलित युफ्टी के साथ दूश कर्म जोला चाप डॉक्टर ने युफ्टी से किया रे लकनाओ के सहाधत गंड में चला चेकिंग अभियान बिना हेलमेट के वहां चलाने वालों को दी गई हिदायत हर्दोई में शुबा रात के साथ एतिहासिक राम डीला का हुआ शुभारम बिविनिस्थानों पर जुलूस का किया गया सुआ गयात में बैक फुट पर आई नीम गाउं की पुलिस गाजियाबाद में सही लाज ना मिलने पर मरीज की मौत मोती नगर एस आई हॉस्पिटल का मामला उत्राखंड के उत्तरकाशी में दहरादून तक भुकंप से डोली धरती खरों से बाहर निकले लोग साथ नवंबर से उत्राखंड में शुरू होगी भारत जोडो यात्रा निशाने पर रहेगी धामी सरकार उत्राखंड के हरिद्वार पुलिस को भटकाने के लिए बनाये गया चोरी का सीन योजना बना कर की गई हर्त्या उत्राखंड सहीत उत्तर भारत में ताजा पश्यमी विशोब सक्री तीन पहाडी जिलों में वर्सा बर्फबारी के आसार उत्राखंड में उत्रकासी के अठारा गावों में स्वचता की स्थिती बदहाल कागजों में चल रही गंगा निर्मलता की योजना है उत्राखंड के पूर्व सरकारवाह सुरेश भाईया जी जोसी ने कहा हमारी सबता संस्कृती से पंच भूत का विशेस महात्वा उत्राखंड के मुख्यमंत्री पुसकर सिंगधामी की सुरक्षा में चूक थाना नहरू कालोनी प्रभारी को किया सस्पेंट उत्राखंड में UK SSC पेपर लीग प्रकरण के तीन और आरोपित को मिले जमाना देश छोड़ने पर पावंदी उत्राखंड हरीद्वार के पॉस्ट शोसाइटी में चल रहा था जिसमें फरोशी का धंदा पुलिस ने तीन ग्राह को सहित पांच को दबोचा उत्राखंड के दहरादून में जमीन बेचने के नाम पर मा बेटे से हुई तेरा लाग की धोका धड़ी चार के खिलाफ मामला दर्ज उत्राखंड के रुड़की में किशोरी के अपहरण अदुशकर्म में बिजनौर के युवक को 20 साल का कठोर कारावास उत्राखंड में महल सिंग हत्याकान के मुक साजिश करता बाब बेटे को गैर जमानती वारन जारिज जब तो होगी संपत्ती न्यानिताल हाई कोट ने की थी कुलपती प्रोफेसर एनेम भंडारी की नियुक्ती निरस्त सुप्रिम कोट ने सुरक्षित रखा है फैसला उत्राखंड में सिष्टम के पसी ने छुड़ा रहा डेंगू का डंक तूर से बारा नए मामले 1383 कुश संख्या उत्राखंड में 20,000 पदों पर भरती के लिए चलेगा विशे सभियान रोजगार मेलों में तेजी लाने की निर्देश तोटे ने छुड़ाया जर्नलिस्ट का इयरफोन चोरी की रिपोर्टिंग कर रहा था कंधे पर बैठा तोटा और इयरफोन ले उड़ा मिस्ट्र मेयाज से COP 27 क्लाइमेंट समिट पुट्रेस बोले क्लाइमेंट चेंज सबसे बड़ी चुन आती इस्पेन में बेलगाम हुआ चेनी रोकेट प्रिशान महसागर में गिरा रोकेट का मलबा इस्पेन ने डर की वज़ा से एयरफोर्ट कर दिये थे बंद कनाडा में हिंदू प्रवासियों ने पूछे मेयार से तीखे सवाल खालिस्तानी समर्थकों के नफरत भरे बेनर्थ हटाने की माल चीन में सक्त पावंदियों के बीच दर्ज हुए पिछले 6 महिने के सबसे अधी COVID-19 मामने थमाकों से फिर्देला, सोमालिया, मोगादिश में आत्मगाती हमले से 15 से जादा लोगों की मौत कई खायत रूसी सेना यूकरेन पर जम कर बरसाए गोले अधेरे में पहुचे कई शहर मौमबती के उजाले में रहने को मजबूर हुए लोग इम्रान के आरोपों पर भड़के पाकिस्तान के पीम सहबाज शरीप आरोप साबित होने पर राजनीती छोड़ने का किया एलान पाकिस्तानी टीवी चैनलों पर इम्रान खान के भासर को किया गया था बैन एक ही घंटे में सहबाज शरीप ने वापस लिया फैसला सयुक्त राज्टे में नाजिवात के खिलाफ रूस के प्रस्ताव को भारत का समर्थन बावन देशों ने विरोध में वोट डाला ट्वेटर की ब्लू टिक वाली स्कीम पांच देशों में सुरू अभी आई ओएस यूजर्स को देना होगा चार्ज ट्वेटर के को फाउंटर ने लोगों से मागी माफी साथ नवंबर से महेंगी होगी टाटा की गाड़ियां कमपनी ने कीमतों में 0.90 प्रतिशत की बड़ोतरी करने का फैसला किया SBI का दूसरी तीमाही का रिजल्ट गोशित नेट प्रॉफिट 74 प्रतिशत बढ़कर 13,265 करोड रुपे रहा टाइटन का दूसरी तीमाही का रिजल्ट गोशित दूसरी तीमाही में कमपनी का नेट प्रॉफिट 34 प्रतिशत बढ़कर 897 करोड रुपे रहा RBI रेपो दर में कर सकता है ब्रिधी पंजाव एंट सिंध बैंक का शुध लाप होगा 278 करोड रुपे विदेश में साथ लाख टंचीनी बेच सकेंगे निर्यात तक खाध मंत्रालन ने दिया नुमती मस्क ने यूजर को दिया जवाब बोले भारत में एक महिने में शुरू हो सकती है पेड वेरिफिकेशन सर्विस आरबियाई गवर्नर शक्तिकान दास का बयान बोले रुपे में गिरावट को भावनात मक नहीं तथात मक तरीके से देखें रेलवे ने दी खुशी की खबर फिर कम हो गए प्लेटफॉर्म टीकट के दाम अब देना होगा दस रुपे का शुल्क एक्सिस बैंक में एफडी पर दे रहा जादा बयाज बैंक ने फिक्स डिपॉजिट की बयाज दरों में किया बदलाओ चैदर समलाओ पचास पृतिसत तक का सालाना रिटन वसीम अकरम ने मैच फिक्सिंग पर तोड़ी चुपी बोले इंगलेंड ने मुझे एक बहतरीन तेज गिनवाज के तौर पर देखा जाता है वर्टकप से बाहर होने के बाद बेहर निराज हैं मैक्स वेल बोले हम एक टीम के तौर पर बहतर कर सकते थे लेकिन ऐसा करने में नाकाम्याब रहे स्री लंका पर जीत के बाद जोस पटलर का बयान बोले है काफी करीबी मैं सब बहुत श्यांदार अनभव रहा शाकी बलहसन को आउट दिये जाने पर मचाबावाल अंपायर के फैसने से दिखे नाराज मैदान छोड़ने को नहीं थे तयार साउट आफरिका टी ट्वेंटी वर्ड कप से बाहर एवी डी विलियार्स को लगा जटका बोले आउच हमारे साथियों के लिए खेद है अच्छा खेले टी ट्वेंटी वर्ड कप की आखरी मैंस से पहले भारा सेमी फाइनल पहुचा बड़ा उलट फे नीदरलेंड से हारी दक्षिड आफरिका स्री लंकाई बले बाज दुन शका पर रेप का रोप इंगलेंड श्री लंका मैच के बाद होटल में सीडिनी पुलिस ने किया गिरफटार सेद मुस्ताक अली ट्रॉफि को मिला नया चैंपियन मुंबई पहली बार चैंपियन फाइनल में हिमाचे प्रदेश को तीन विकट से हराया हार से हताश महमद नवी ने छोड़ी कपतानी बोले टी ट्वेंटी वर्ड कप में फेंस के उमीदों पर खरा नहीं उतर सका सुनील गावसकर का बड़ा बयान बोले करीवी मुकाबलों और उलट फेरू के लिहास से सफल रहा है मजूदा टी ट्वेंटी वर्ड कप फिर रूबीन अदिले को लगी चोड़ जलक दिखला जा कि सेट पर घायल हुई अक्टरिस बोली ये शो मुझ से और क्या क्या लेगा राहूल ने अठ्या के साथ शेयर की फोटो रोमेंटिक अंदाज में बर्थ डेविस किया एक दूसरे को कॉम्प्लिमेंट देते नजर आया कपल महिश भट ने नाना बनने से पहले जाहिर की खुसी बोले मैं नए सूरज की उगने का इंतजार कर रहा हूँ के जी एफ इस्टार यश का नया लुक मुंबई एरपोर्ट पर ट्रेड लॉक अफ़तार में आये नजर देख फैंस बोले सलाम रोकी भाई एक साथ दिखाए दिये दो गुविंदा मुंबई एरपोर्ट पर कार से उतरते हैं गुविंदा को मिलाओं उनका डुब्लिकेट फैंच हुए पैर खिचवाई फोटो दिख्षा पाटनी को हुई थी मेमूरी लॉज की बिमारी सिर पर चोट लगने की वज़ा से चली गई थी यार्दाश नुसरत जहाने कराया ग्लैमरिस फोटो शूट कैमरे के सामने दिये बहत्रीन पोस वीडियो देख फैंस में की तारीफ नानी जया बच्चन की रिलेशन्सिप एडवाईस पर नब्या का रियक्शन कहा भी ना शादी के बच्चा करने से मुझे कोई भी समस्या नहीं है राहूल गांधी पर मुझे चुराने का आरोब केजी एफ टू का संगीत भारत जोड़ो यात्रा में इस्तमाल किया कंपनी ने एफ आई आर दर्ज कराई शारुक ने ट्विटर पर वो किया एएस के एस आर के शेहसन पठान से कमबेक पर शेयर किया अपना एक्सपिरियंस प्राइम शतक में इतना ही देज़ुने की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस